Hello everyone, welcome to engineer study circle. आज हम लोग करने वाले हैं इंग्लिश प्रैक्टिस सेट रहेगा, हम लोगों की सेकंड क्लास रहेगी और हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं और आप कैसे अपने 20 आउट ऑफ 20 या 20 आउट ऑफ 25 आप कैसे मार्क्स ला सकते हैं और पैराग्राफ आप कितनी जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं, वो सब हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो इसके बाद में जैसे ही आपका यहाँ से 5 टू 10 प्रैक्टिस सेट फिनिश्ड होगा, उसके बाद हम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सॉल्व क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, ताकि आप क्या कर सकें, जितने भी आपके एग्जाम्स में अगर क्वेश्चंस रिपीटेड होते हैं इन दी चांस, या फिर आपको पैटर्न समझ में रहेगा क्लियरली कि क्या-क्या एग्जाम में पूछा जाता है, वो सब हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो जैसा कि हमको पता है यहाँ पे एक पैराग्राफ दे रखा है, पैराग्राफ के 91 से 99 तक यहाँ पे क्वेश्चंस रहेंगे। तो जैसा कि आपको पता है पैराग्राफ को आपको यहाँ पे रीड करने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि सबसे पहले आप क्या करोगे, क्वेश्चन रीड करोगे, उसके बाद आप पैराग्राफ क्या करोगे, रीड करोगे। तो मैं क्या करूँगी, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आंसर दूंगी पैराग्राफ के, और आप वीडियो को पॉज करके पहले पैराग्राफ को रीड करेंगे, उसके बाद में क्वेश्चंस के आंसर देंगे, ठीक है। तो पर आपको क्वेश्चंस पहले रीड करने हैं, उसके बाद आप पैराग्राफ को जाके रीड करेंगे, ताकि आपको पता चल जाए कि कहाँ कहाँ पे किस क्वेश्चंस का क्या आंसर है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what makes the earth forest of Tholing and, and Tasprang look amazing. ठीक है, तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि earth, what makes the earth forest, यानी कि जो अर्थ फॉरेस्ट है, जंगल्स हैं, वो उन, उनको क्या बनाता है कि वो बहुत अच्छे दिखें। ठीक है, तो आपका करेक्ट वन कौन सा होगा यहाँ पे, the ruins on the bank of the Sutlej, abundance of flora and fauna, cool breeze that makes people feel drowsy, और pillars formed by rocks resembling a forest. तो करेक्ट वन आंसर यहाँ पे कौन सा जाता है हमारा, pillars formed by rocks resembling a forest. जब आप पैरा रीड करोगे तब आप यहाँ पे मैच करके देखिएगा कि आपका आंसर करेक्ट होता है या नहीं होता है। नेक्स्ट मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 92 है, क्योंकि अगर पैरा रीड करेंगे तो वहाँ पे आपका ज़्यादा टाइम कंज्यूम होगा, इससे बेटर है कि हम लोग फटाफट आपका प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करें। नेक्स्ट है 92, Lachen Khambab is a boon for the north of India because it is a major source of water supply and power generation. It brings along with it mountain soil and minerals. The prosperity of the whole of India depends on it. It, it abounds in aquatic animals. तो करेक्ट वन हमारा कौन सा जाता है, फर्स्ट वन जाता है, क्योंकि क्वेश्चन में हमारा क्या पूछा है, Lachen Khamgam is a boon for the north of India. Boon मतलब एक आशीर्वाद है, हाँ क्यों है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, मेजर सोर्स है वाटर सप्लाई का और पावर जनरेशन का। सबसे ज़्यादा पानी यहीं से मिलता है और पावर जनरेशन का भी कार्य यहीं से होता है। नेक्स्ट मूव करते हैं 93 क्वेश्चन पे। आपको यहाँ पे सेंटेंसेस को रीड करना है और यहाँ पे बताना है कि कौन सा सेंटेंस आपका करेक्ट है या कौन सा रॉन्ग है। तो जैसा कि आप वहाँ पे क्वेश्चन, आप पैराग्राफ रीड करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इनमें से कौन सा करेक्ट दिया है, कौन सा आपका रॉन्ग दिया है। तो अगर आप रीड करोगे Kangri Kakrok is a holy book of the Tibetans, तो ये भी करेक्ट है। Lachen Khamka Khambab is are responsible for rich cultivations of various type of fruits in the Himachal Pradesh. तो यहाँ पे क्या है हमारा, दोनों ए और बी दोनों क्या है, करेक्ट हैं आपके दोनों आंसर्स कैसे हैं, करेक्ट हैं। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 94 है, which one of the following words is most similar in meaning of the word gigantic as used in the passage और पैराग्राफ 4। पैराग्राफ 4 में ये जो वर्ड यूज किया गया है इसका सेम मीनिंग कौन सा है, इट मीन सिनोनिम्स आपका पूछा गया है, ठीक है। जियांटिक का मीनिंग टेरिफाइंग होगा, हाई होगा, फॉर आपका फॉर्मिडेबल होगा और ह्यूज होगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर जाता है वो हमारा क्या होता है, सिनोनिम्स ह्यूज हो जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं, which of the following words is the most opposite in the meaning of the word scared. ठीक है, स्केर्ड का आपका जो पूछा गया है क्या हो, अपोजिट, मतलब यहाँ पे एंटोनिम्स पूछ लिया गया है, तो प्योर, नोबेल, अनहोली और मॉरल। तो यहाँ पे जो करेक्ट वन पहुंचेगा वो हमारा कौन सा है बच्चों, अनहोली। अनहोली क्या है हमारा, स्केर्ड का अपोजिट वर्ड है। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 96 की तरफ, which part of the following sentences contains an error. अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे आपको एरर इन सेंटेंसेस भी दे रखा है। तो एरर इन सेंटेंसेस का आपको फटाफट आप एक वीडियो मिल जाएगा जहाँ से आप उसको सीख सकते हैं। देखते हैं, I am not in best position to advise you in this matter. तो आपको ए आई एम नॉट ये फर्स्ट है, इन दी बेस्ट पोजीशन ये सेकंड है, ठीक है, और to advise you in this matter, तो क्या होगा, इन दी बेस्ट पोजीशन, तो हमारा सेकंड वाला रॉन्ग है, ठीक है। कोई पोजीशन के अंदर नहीं होता है। एन का यूज़ हम क्या करते हैं, जब हम लोग किसी चीज़ के अंदर होते हैं, ड्रॉवर हो या रूम हो या कोई लार्ज एरिया हो, तो वहाँ पे इन यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो रॉन्ग है हमारा वो क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 97 की तरफ, which part of speech of underline word in the following sentences. अब हमको यहाँ पे बताना है I don't know why he is so hostile to me, ठीक है। तो यहाँ पे वाई जो अंडरलाइन किया गया है ये क्या है, ये एक एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, प्रीपोजिशन है और प्रोनाउन है।
तो ये जो वाई मीन्स होता है क्यों, तो ये एक हमारा क्या है, एडवर्ब है। क्या है बच्चों, एडवर्ब है, ठीक है। ज्वाइन कर रहा है आपका I don't know why he is so hostile to me, ठीक है। तो ये क्या है, एडवर्ब हो जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं 98 की तरफ। लेक अनक्वेरेबल रिफर्स टू, ठीक है, जो लेक अनक्वेरेबल है वो किसके लिए यूज़ किया गया है? लैंचन खम्बाब रिवर के लिए, लेक मानसरोवर के लिए, लेक रक्षताल के लिए और द रिवर सतलज रिवर के लिए। तो ये जो वर्ड यूज़ किया गया है ये लेक मानसरोवर के लिए यूज़ किया गया है। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की तरफ। अकॉर्डिंग टू कंगरी क्या Karkot Lachen Khambab does not is not. अब यहाँ पे क्या होगा, आपको यहाँ पे करेक्ट करना है। इसमें से कौन सा है? हैव सैंड ऑफ गोल्ड है, करेक्ट होगा। Circle the Mansarovar 7 times correct होगा। Flow very gently through the hills होगा और अ कोल्ड रिवर होगा। तो आपका according to the to the Kangri Krakchok Lachen Khambab does not और is not flow very gently through the hills, क्या है आपका? नेक्स्ट मूव करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, एक और पैराग्राफ है, ठीक है, उसमें आपके 5 क्वेश्चन है, बट वो वहाँ पे क्या था, हमारा चैप्टर था। अब यहाँ पे एक पोयम दे रखी है, ठीक है, पोयम के हमें आंसर्स यहाँ पे क्या करने हैं, मैच करने हैं। क्वेश्चन है the expression the valley of death refers to, ठीक है, तो इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा होगा, तो फटाफट इसको रीड कर लेते हैं। क्या है हमारा, half a half a league half a league Half a league onward, all in the valley of death, rode the 600, forward the light bridge brigade, charges for the guns, he said. Into the valley of death rode the 600, forward the light brigade. Was there a man dismayed? Did not though the soldiers knew someone had blundered. Theirs not to make reply, theirs not to reason why, theirs but to do and die into the valley of death, rode the 600. अब फटाफट यहाँ पे क्वेश्चन रीड करते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा है आपका, the expression of the valley of death refers to, ठीक है, जो आपका द वैली ऑफ डेथ है ये किसके लिए यूज़ किया गया है, आपको यहाँ पे वो करेक्ट आंसर बताना है। The place where the dead soldiers are laying buried, यानी कि एक ऐसा प्लेस जहाँ पे वो सोल्जर जो मर जाते हैं उनको दफना दिया जाता है, या फिर the impending death of soldier जहाँ पे अपने आप किसी वजह से डेथ हो जाती है, या द हाउस ऑफ डेथ ऐसा घर जहाँ पे मृत्यु होती रहती है, अ नाइटमेरिश प्लेस। तो यहाँ पे जो करेक्ट वन है वो कौन सा है, the impending death of soldiers. क्या है, the impending death of soldiers.
नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 101 की तरफ। Which of the following statement is not true. अब यहाँ पे बताना है कौन सा करेक्ट नहीं है। The military discipline, uh, discipline teaches the soldiers to do and die. क्या सिखाती है डिसिप्लिन, क्या कहती है, करो या मरो। To obey their commanders orders, अपने कमांडर्स की ऑर्डर फॉलो करो। To act tactfully in the battlefield, या आपको जैसे को तैसा वाला रख के आप बैटल फील्ड में उस तरीके से लड़ो, या फिर not to ask any question, या फिर कुछ क्वेश्चन ही मत करो। तो क्वेश्चन में क्या बोलता है, to act tactfully in the battlefield. Next है 102, which of the following activities does not apply to the soldiers. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव नहीं है तो अप्लाई कर सकते हैं सोल्जर्स के लिए, कौन सा नहीं कर सकते हैं आपका करेजियस, डिसिप्लिन्ड, पेट्रोटिक और इम्पार्टिकल। तो कौन सा करेक्ट यहाँ पे चूज नहीं कर सकते हैं, इम्पार्टिकल आपका नहीं यूज़ कर किया जा सकता और बाकी ये तीनों यूज़ किया जा सकता है सोल्जर्स के लिए। नेक्स्ट मूव करते हैं 103 पे, name the figure of speech used in the valley of death. ठीक है, तो कौन सा होगा, मेटाफोर होगा, स्माइली होगा और सेंडॉक होगा या आपका मेटोनमी होगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट बन जाता है वो कौन सा है, मेटोमोनमी। कौन सा है, मेटोमोनमी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 104, which literary device is used in the expression to do and die. तो यहाँ पे कौन सा यूज होगा ये बताना है। असोनेंस है, एलिट्रेशन है, स्माइली होगा या आपका पर्सोनिफिकेशन होगा। जो करेक्ट बन जाता है वो कौन सा है हमारा यहाँ पे, एलिट्रेशन है। कौन सा है, alliteration. Which literacy device is used in expression to do die, तो कौन सा यूज हुआ है, एलिट्रेशन यूज हुआ है। नेक्स्ट 105 है, in the first stanza of the extract the soldiers are. ठीक है, तो सोल्जर्स है वो क्या कर रहे हैं, फर्स्ट स्टैंजा की अगर हम बात करेंगे तो half a league, half a league, half a league onward, all in the valley of death और रोड द 600। तो ये हमारा फर्स्ट स्टैंजा है। तो वो क्या कर रहे हैं, talking, talking to each other about their personal problems के लिए वो आपस में बात कर रहे हैं। वेटिंग फॉर देयर कमांडर्स, वो अपने कमांडर्स के लिए इंतज़ार कर रहे हैं। Thinking about the result of the war, या फिर अपने युद्ध या वॉर का रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। और seen riding fast to the enemy territory, तो वो क्या कर रहे हैं, सीन कर रहे हैं किसको, seen riding fast to the enemy territory. अब आगे नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 104 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 104 में आपको चूज करना है, choose the correct synonym of the given word. ठीक है, तो हमारा कौन सा वर्ड दे रखा है यहाँ पे, रेक्टिफाई दे रखा है। ठीक है, रेक्टिफाई दे रखा है तो रेक्टिफाई का यहाँ पे करेक्ट आपको बताना है सिनोनिम्स कौन सा हो जाएगा। टू बिल्ड होगा, टू करेक्ट होगा, डिस्ट्रॉय होगा, करेक्ट यानी कि सही। नेक्स्ट मूव करते हैं, choose the correct synonyms of the given word. Parasite, parasite का जो करेक्ट वर्ड होगा वो कौन सा है हमको यहाँ पे बताना है। तो पैरासाइट के लिए करेक्ट वर्ड क्या होता है? आ लूज ऑफ मोशन होगा, आ एक्सट्रीमेटर होगा, एक्सटर्निमेटर होता, आ डिसीज होगा और वन that clings होगा। तो पैरासाइट का क्या होता है? वन that clings होता है। नेक्स्ट मूव करते हैं, choose the correct synonym of the given word. फिर से बताना आपको, प्लेसेट का आपका बताना है कि प्लेकेट का करेक्ट सिनोनिम्स क्या होगा? टू मेक श्योर होगा, टू एनॉय होगा, टू पैसिफिया पैसिफाई होगा और टू फ्लैटर्ड आउट होगा। तो जो हमारा करेक्ट आंसर होता है यहाँ पे तो क्या आता है? टू पैसिफाई होता है। कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? To pacify. नेक्स्ट मूव करते हैं, choose the correct antonym of the given word. ठीक है, अब यहाँ पे एंटोनियम बताना है ट्रांसमिट का। तो ट्रांसमिट का आपका एंटोनियम यानी कि जस्ट ऑपोजिट क्या हो जाएगा? टेले आपका टेलीवाइज हो जाएगा, विदहोल्ड होगा, रिप्लाई होगा और शो होगा। तो जो हमारा करेक्ट हो जाएगा ट्रांसमिट का वो क्या होता है? विदहोल्ड। ट्रांसमिट मतलब छोड़ देना या उस लीव करना, तो और विदहोल्ड मीन्स क्या होगा? साथ में उसका जस्ट अपोजिट। ट्रांसमिट मतलब ट्रांसमिट कर देना। नेक्स्ट होगा choose the correct antonyms of the given word. आप यहाँ पे एंटोनियम चूज करना है फॉल्स। फॉल्स का तो ऑलरेडी आपको पता है क्या होता है, ट्रू होता है। नेक्स्ट है यहाँ पे the city, यहाँ पे आपको करेक्ट वो बताना है कि कौन सा आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट वन हो जाएगा। चूज करके यहाँ पे आपको करेक्शन बतानी है कि कौन वाला आपका क्या है, करेक्ट है। The city needs an airport, airport ये आपका फर्स्ट है। सेकंड है that can efficiently, ये है एरर इन सेंटेंस। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या बताना है बच्चों, यहाँ पे एरर बताना है कि इनमें कौन सा एरर है वो बताना है। तो the city needs an airport या that can efficiently manage a constantly flow of होगा और पैसेंजर एंड फ्लाइट्स होगा या फिर कोई भी एरर नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, जो बोलते हैं, बोला जा रहा है अ कंस्टेंटली फ्लो, तो यहाँ पे अ कंस्टेंटली फ्लो की जगह पे क्या होगा, a constant of flow of. ठीक है, कंस्टेंटली नहीं होगा, क्या होगा, कंस्टेंट फ्लो ऑफ होगा। तो जो हमारा एरर है वो किसमें है, सी पॉइंट पे है। किस पे एरर है बच्चों, यहाँ पे सी पॉइंट पे। नेक्स्ट मूव करते हैं, I told him. ठीक है, यहाँ पे पी क्यू करके दे रखा है, जैसे वहाँ पे फर्स्ट सेकंड दे रखा था, यहाँ पे पी क्यू करके दे रखा है। फर्स्ट क्या है, I told him the story, in detail to make him understand it fully या फिर नो एरर। तो यहाँ पे करेक्ट वन कौन सा होगा? तो करेक्ट वन यहाँ पे हम, सॉरी एरर क्या है यहाँ पे वो बताना है कि कौन सी गलत है आपको पी क्यू आर एस में। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं आई टोल्ड हिम, ये तो करेक्ट है आपका द स्टोरी, ठीक है, I told him the story in detail to make him understand, ठीक है, तो क्या है in detail to make him understand it fully is the right uses. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आर में, ये क्या है यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा करेक्शन हो जाएगा, एरर हो जाएगा। क्या एरर हो जाएगा? तो कुछ इसमें दे रखा है in detail to make him understand it fully is the right uses, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे is fully the right. Correct one कौन सा जाता है यहाँ पे सी। नेक्स्ट मूव करते हैं, identify the meaning of the idioms miss the boat. तो यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि मिस द बोट है तो इसका जो करेक्ट वन होगा वो कौन सा होगा। Let too much time go by to complete a task होगा, long for something that you don't have होगा, miss out out on an opportunity होगा, या don't know the differences between right and wrong होगा। तो जो करेक्ट वन आंसर होता है वो हमारा यहाँ पे क्या है miss out on an opportunity, ये है मिस दी बोट का करेक्ट वन। नेक्स्ट है identify the meaning of idioms. यहाँ पे seeing eye to eye, seeing eye to eye का करेक्ट वन चूज करना है। Agreeing with somebody, treating someone with respect, paying close attention of something someone is saying और आइडेंटिफाइंग अ मिरर मिस्टेक। तो करेक्ट वन कौन सा जाता है यहाँ पे एग्रीइंग द समबडी, ठीक है। Seeing to eye to eye means क्या है, किसी के द्वारा मतलब एग्री कर लेना किसी बात पे, ठीक है, विद समबडी। आज के लिए ये लास्ट है हमारा, he was murdered in cold hold, ठीक है, कोल्ड ब्लड, ये हमारा यहाँ पे क्या है, he was murder in cold blood. Cold blood का यहाँ पे पूछा गया आपको कि करेक्ट वन कौन सा होगा, आपका थॉटलेसली होगा, कूली होगा, डा-, आपका डायलेबिलिटी होगा और अनफीलिंगली होगा। तो जो करेक्ट बन जाता है कूल ब्लड यानी कि अनफीलिंगली, मतलब जिस पे कोई भी फील ना हो रहा हो, कुछ भी असर ना हो रहा हो, वो होगा। आई होप आपको ये सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. आप हमारे Telegram Channel से भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि वहाँ पे आपको पीडीएफ फाइल ईजिली मिल सके।